राज्यस्तान के सिक्षा में बढ़ते गदम के तहट जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर साल एक असेस्मेंट करवाते हैं जिसको हम सस्टेनेबल रेमेडियेशन कारेकरम के असेस्मेंट के नाम से जानते हैं पिछले वर्ष भी हम लोगोंने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए बहुत शानदार तरीके से असेस्मेंट किया था जिसके लिए पूरे भारत में हमारा नाम हुआ था इस वर्ष भी आपके बीच में वो असेस्मेंट कारेकरम फिर से आ गया है और मैं आप लोगों से दो-तीन रिक्वेस्ट करना चाहूँगा सबसे पहले तो मैं आप सबी से ये निवेदन करूंगा कि आपके यहाँ इन दिनों में उपस्तिती 100 परतीशत रहनी चाहिए तो इसलिए ऐसा कुछ ना करें जिसे कि कमजोर बच्चे इन दिनों में स्कूल ना आए हमें सभी बच्चों को असेस करना है तो अभी से मैसेज करना शुरू करिए कि कौन से दिनों पर 100 परतीशत पस्तिती होनी जरूरी है उसके बाद ये याद रखिए कि अगर असेस्मेंट में बच्चे कमजोर रहते हैं हमें उसका इलाज निकालना है हमें उसका सोलूशन करना है अगर हम उनकी गलत तरीके से मदद करने का परयास करेंगे तो जैसा कि आपको ध्यान है कि लास्ट टाइम भी अर्टिफिशल इंटेलिजेंस टूल की वज़े से हम लोगों ने 200 से जादा ऐसे लोगों को इडेंटिफाई कर लिया था जिन्होंने मास कॉपिंग जैसी चीज़ें करवाई थी लेकिन हम इस बार यह उमीद करते हैं कि ऐसा मुका हमें नहीं मिलेगा क्योंकि AI टूल्स को और अधिक समरिद किया गया है बहुत अच्छे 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 प्रफेक्शन किया गया है तो ऐसी कोई भी कोशिश नहीं भी की जानी चाहिए वैसे भी एक टीचर का उदेशय होना चाहिए कि स्टूडेंट्स के द्वारा जो सीखा गया है उसको वो कितना समझ पाया है अगर वो उसको थोड़ा कम समझ पाया है आपको जब पता चलेगा तो आप इस सत्र के बचे हुए महीनों में उसके उपर काम कर पाएंगे तो मै आपको सबको चुपकामना ही देना चाहता हूं कि इस असेस्मेंट के कारिया को पूरी इमानदारी के साथ करें अच्छे तरीके से करें ताकि रज्यस्तान का जो स्टूडेंट्स का जो सिक्षा में पढ़ने का जो लेवल है वो सबके सामने आ सके देने बाद